हलो स्वागत है आप सब का इंफिनिटी लर्ण जैई चैनल पे एक बार फिर से मैं हूँ अने रुधा आपका फिजिक्स फैकल्टी यहाँ पे और आज हम लोग कंटिनिवेशन कर रहे हैं लाज टे वर्क पार एनर्जी कर लिये थे और वर्क पार एनर्जी के एंड की तरफ हम लोग का NCRT में टेखनिकली उस चैप्टर में है कि कोलिजिंस है अब कोलिजिंस का अक्चुली वर्क पार एनर्जी से डिरेक्ट रिलेशन होता नहीं है वो जादा तुम सेंटर ऑफ मास के पॉइंट आप व्यू से सोच सकते हो लेकिन आज वह वाला कर लेंगे लास्ट आजाता है तो उसको कैसे डील करेंगे वो सारी चीज़ेंगे यहां पर साथ ही काफी सारे प्रॉब्लम्स भी लगाए हुए ताकि जो फॉर्मूला या जो थियोरी हम लोग सीख रहे हैं इमीडिटी तुम्हें इसका अप्लिकेशन देख जाए अब पहले ही बता देता हू क्योंकि यह हम लोग का introductory session है इस session का purpose है कि theory concept सारे समझ में आएं questions के लिए आगे आएंगे जैसे कल हम लोग का work power energy का PYQ का session है उसके अगले दिन collisions का PYQ का होगा उसके बाद हम लोग external questions लेके आएंगे तो काफी सारी content इसके बाद भी आने वाली है इन chapters के रिगारे तो यह सा question में काफी सारे questions लाया हूं काफी सारा theory है तो सब पसंद आएगा तुम लोगों को obviously क्योंकि collisions बहुत students का weak point रहता है concept में ज्यादा कुछ है नहीं लेकिन बात ही है कि काफी teachers इसको कुछ हद तक skip कर जाते work power energy वो actually यह न घर का है न घाट का है न वर्क पार energy में आता है न सेंटर अफ मास में आता है तो अकसर skip हो जाता है यह वाला पार तो skip ना हो so we'll continue over this so students do like it hello mr. anonymous Mukesh welcome Virat Rohini Dhiru welcome everyone good evening abhi evening नहीं नहीं हुआ है with Dhiru चार बजे के बाद evening होता है मेरी qualifications मैं I am from IIT Kharagpur I am an alumni of IIT Kharagpur मैं पिछले 9 साल से जही के लिए prepare करा रहा हूं बच्चों को काफी सारे rankers भी निकाले हैं and मेरा personally IIT Jam में IIT JEE तुम लोग जादा कॉमन दी जानते हो IIT Jam होता है subject specific similar चीज होता है लेकिन subject specific होता है so physics में होता है अलग सी chemistry का maths का होता है IIT Jam में I have an all India rank of second in open category and I am also the certified one person by the Indian association of physics teachers तो यह मेरे qualifications लेकिन qualification से कितना दूर तक जाते हैं पढ़ाना कैसे है वो तुम लोग बताओ चाड़े ओके चलो Let's start students To just start करने से पहले एक और छोटा सा announcement 15th August को एक बड़ा surprise दाने वाला है I will not reveal what it is over here लेकिन आने वाला है just stay tuned to it पता चलेगा overall हर session में हम लोग इसको promote कर रहे हैं साथ ही साथ जित्ते students हम लोग के infinity platform के साथ जड़ना जाते हैं उन लोगों के लिए काफी सारे right now friendship day just गया तो अभी काफी सारे promotions चल रहे हैं जहां पर आपको 30% तक off मिल सकता है 30% तक off मिल सकता है साथ ही साथ अगर आपको refer करना हो काफी सारे गुड़ीज Amazon vouchers वगेरा बहुत सारे हैं तो तो दिस वेरी गुड़ ताइम तो चेक इड़ आओ अनी क्लास तुब क्लास 8 से, क्लास 12 तब J.E.N.E.T. अनी कोर्स तो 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 आपको 30% off तो यू चेक दाओ वो सारा डीटेल तुमको मिल जाएगा www.infinitylearn.com Okay No idea right now, you'll get to know over time You'll get to know Let's move ahead Now we are going to the content We are going to the introductory part Now we are going to the content Let's get started So first, let's look at types of collisions Okay, types of collisions Collision को भी हम दो तरह पे तोड़ेंगे दो type के collisions दो categories के basis के तोड़ सकते है सबसे पहला है अच्या, उससे पहले, types of collisions से पहले If two bodies try to occupy same space at same time Collision takes place मतलब same place at same time मतलब जो basic है Sound problem हो रहा है क्या Students, परको थोड़ा Information देना Sound issue हो रहा है क्या Chat में, do let me know, all the other students Voice problem हो रहा है Once again, just a moment मेरे इंपर दिप्टिक लग रहा है Just Just give me a moment, students Eik moment, I'll be back, students Just a moment I will be back, students Just a moment झाल झाल कि अर्दक ś pride झाल कर्क कर्क झाल झाल प्रोड़ा था प्रश्ट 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 थोड़ा थेक्निकल इस्ट वेकिन आप मेरे को थोड़ा सा confirmation देना तब हम लोग स्टार्ट करेंगे सेशन को लेके सेशन को लेके सेशन स्टार्ट कर देंगे तो सबसे बहला है इफ टू बोड़ी टॉपई सेशन टेक्स प्लेस सिंपल पॉइंट ऑफ यू से है कि एक बोड़ी एक जगा पे है दूसरी बोड़ी उसकी जगा या फिर दोनों बोड़ी दो तरफ से आके सेम जगा पे सेम टाइम पे पहुशना चाहरी है तब होता है कोलिशन इतना लॉजिकल भी सोचने की ज़रत नहीं बस दो अबजेक्स धक्का खाते है वही कोलिशन है सिंपलर वे टू लुक यह टेक्निकल डेफिनिशन है लेकिन इस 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 सबस Düst cult कोलीशन भी सिंपलर वे टू लुक मॉำ तो वार्पे लोड बहुत कोलीशन। अगे कि इस से वहारा जे एन्स छे वेंग से थ हरी क्वेशन इस से वहरा जिए मेंच का वेंगाता है कर दनीशन चैनल नंट किонец जाइन भी तिम्हें जाइं मैं एसी थाइप के देंगे कि अफॉपार्टिकल ओफॉपार्टिकल यानुच कि की कुम्न रिच आ लौंच हुआ यह कैनेटिक एनरजी के साथ लॉंच हो एक स्पीड है कईनेटिक एनरजी और और जैसे जैसे वो उसके पास जाता है, तब तक वो potential energy में change हो जाता है, उसका speed कमता जाता है, और technically वो कभी नहीं टकराएंगे, वो यह alpha particle पास तक आएगा, फिर छिटक जाएगा, वो सकता है, nucleus भी दूसरे साइड में छिटक जाएगा, yes, closest distance of collision, closest distance of approach जिसको बोलते हैं, ठीक without contact collision हो सकता है, यह oblique collision वगेरा सब हो सकते हैं, चलो, let's move on, Mohamed Sir, subscription वाला class चलता, क्या आप लोगों का, हाँ चलता है, Mohamed, सारे details तुम्हें नीचे, infinitylearn.com का link रहेगा, वहाँ देख लेना, सारे details मिल जाएगे, so example, alpha particles bombarded towards a nucleus, types of collision, सबसे पहला division हो पाता है, based on the direction of motion, हाँ, यह एक important point है, जो class से थोड़ा सा कर रहे हैं, क्योंकि student subscription के बारे में पूछ रहे हैं, कि right now 30% सबके लिए है, और अगर आप लोग, आपके parents, defense या paramilitary में है, then in that case, you get a 76% discount, okay, तो just चले जाना, infinitylearn.com में सारे details तुम्हें वहाँ मिल जाएगे, आचा, सबसे पहला, based on the direction of motion, दो type के collision होते है, एक होता है head-on collision, एक होता है oblique collision, ठीक है, दोनों के बारे में आज पढ़ने वाले है, head-on collision कब या होता है, head-on collision को अकसर बोला जाता है, as one dimensional collision, क्योंकि example समझो, example होता है, कि suppose एक ये ball है, और ये ball है, दोनों balls एक दूसरे की तरफ आ रहे है, सीधे straight line पे एक connecting दे, और आ के, दोनों टकरा के, वापस ऐसे धका काएंगे, फिर वापस उस तरफ चले जाएंगे, तो इसको हम लोग बोलते है, one dimensional motion, ठीक है, क्योंकि ये पूरा चीज, आना, जाना, सब कुछ, एक सिंगल नाइन पे हो रहा है, it is one dimensional here, okay, तो one dimensional motion में, when angle between velocities 0 और 180, again, more complicated definition ह है, simpler definition समझो, कि जो भी motion हो रहा है, वो सिंगल लाइन पे हो रहा है, okay, that is head-on collision, क्योंकि, technically, it's like, जिसको हम लोग head-on collision भी बोलते हैं, अकसर, टकरा रहा है आके, okay, तो ये हुआ head-on collision, ये वाला example है, next, अगला type का होता है, when angle between the velocities is 0 degree और 180 degree, उसको हम लोग बोलते हैं, oblique collision, ये सबसे common है, देखो, collision picture करने के सबसे easy examples होते हैं, एक होता है वो billiards वाला, ये billiards जो लोग खेले हैं, billiards, snooker, pool जो होता है, वहाँ पे जो balls का collision होता है, वो actually collision है, physics के point of view से भी collision है, लेकिन out of more, हम लोग Indian है, Indian point of view से, even जो carom का game है, जो carom होता है, carom is also all about collisions, तो एक होता है, carom के board में, दो type के shot होते हैं, ठीक है, carom के board में, दो type के shot होते हैं, अगर तुम लोग मंजे वे खिलाडी होगे, तो पता रहेगा, इधा line है, तुम striker को यहाँ रखे, अगर तुमारी गोटी एकदम यहाँ पे है, तुमें इस pocket में डालना है, तो तुम striker को straight गया, यह पूरा चीज एक line पे हो रहे है, यह होता है, इंची shot, ओके, और एक type को होता है, कि suppose गोटी is somewhere around यहाँ पे है, और तुमें इस side से मानना है, तो तुम shot को कैसे मारते हो, तुम मारते हो, ऐसे मारते हो, और यह छिटक के उधर जाता है, इसको हम लग बोलते हैं, angle shot, कैरम में, तो इसको यह वाला हो जाएगा तुम्हारा oblique collision, क्योंकि यहाँ पे, यह इस direction में move कर रहा है, लेकिन जो दूसरा object है, वो दूसरे angle पे चला गया, तो इसको हम लोग बोल देंगे, as oblique collision, as long as, एक line पे नहीं है, तो अलग-अलग line पे जा रहा है, उस वो define करेगा, head-on collision है, कि oblique collision, ठीक है, next, अलग part में divide कर सकतें collisions को, सबसे पहला है, elastic collision, elastic collision में students का confusion रहता है, कि elastic collision हमेशा elastic bodies में होता है, rubber में वगेरा में, ऐसा कोई बात नहीं है, technically जो purely elastic बोलते हैं, वो किसी body में नहीं होता है, ठीक है, तो elastic collision क्या है, जहाँ पे kinetic energy after collision is equal to kinetic energy before collision, अब जब भी दो bodies collide करते हैं, क्योंकि उनका speed रहता है, उनमें kinetic energy होती है, और collision के time, वो kinetic energy थोड़ी उसको मिलती है, थोड़ी इसको मिलती है, लेकिन most cases में, तुम क्यारम का सोच लो, billiards का सोच लो, collision के time, एक sound भी release होता है, कभी अगर metal walls वगेरा हो, sparks भी release होता है, light भी release हो से ही, तो इसलिए टकराने के बाद, most cases में, दोनों body का total kinetic energy कम जाता है, क्योंकि कुछ हद तक energy तुम्हारा light में चला गया, कुछ sound में चला गया, इधर उधर फैल जाता है, लेकिन अगर elastic collision का बात करें, तो वो नहीं होता है, elastic collision में, after collision और before collision, kinetic energy conserve रहता है, मतलब elastic collision में okay, next up, during the process of collision, some part of kinetic energy converts to elastic potential energy, यह during collision है, यह अच्छी तरह से समझो, यह during collision है, मतलब, सपोज तुमने दो बॉल लिया, रबड के बॉल, और दोनों को collide किया, तो एक moment पे तुम्हें लगेगा कि kinetic energy नहीं है, क्योंकि दोनों बॉल सपोज आए, एक मोमें पे टकराएंगे, फिर वो दोनों वापस जाएंगे, और आते वक्त और जाते वक्त, kinetic energy equal है, लेकिन तकराने के moment पे, वो kinetic energy कुछ हद तक, elastic potential energy में बदल जाता है, क्योंकि वो जब तकराता है, तुम देखना कभी balls को तकराते हैं, अगर slow motion में देखोगे, वो दोनों बॉल kind of squashed हो जाते हैं, थोड फिर वो elastic potential energy वापस kinetic energy में उसको निकाल दिया, ओके, next type होता है, inelastic collision, और inelastic collision सबसे common type के है, elastic का real life में example, next to nothing है, कुछ molecular, कुछ atomic level पे होते हैं, लेकिन आस पास में तुमें, elastic, purely elastic collision जिसको बोलते हैं, वो तुमें दिखे गाएने, बुद आफ्टर नों प्रेम, तो kinetic है, इस less than the kinetic energy before collision, expected collision process में कुछ energy का loss हो गया है, तो during collision, if no external force acts, then the momentum of the particles after collision is equal to momentum of the particles after collision, momentum of particles before collision, ये one of the most fundamental formulas है collision का, जादा तर question solve करने में तुमें यही formula लगाएगा, ठीक है, एक kinetic energy का भी आता है, लेकिन kinetic energy का लेकिन energy वाला formula, I will recommend that don't follow, ठीक है, मेरा recommendation होगा कि उसको follow मत करो, वो कॉम्लिकेट करेगा तुमारा calculation, तो initial momentum is equal to final momentum, मतलब, suppose दो bodies है, एक इधर, एक इधर है, इसका speed है V1, इसका speed है V2, ठीक है, या suppose दोनों को same side में ही करते हैं, तब simpler हो, तो इसका अगर mass M1 है, इसका अगर mass M2 है, ये दोनों आके collide करते हैं, तुम बोलोगे कि सर ये तो दोनों same side में जा रहे है, collide कैसे करेंगे, V1 का speed अगर V2 से जादा होगा, तो of course collide करेंगे, विधर जाते जाते ये पीछे से आके मारेगा धक्का, वो भी collision हुआ, तो बाद में after collision, suppose ये M1 का speed हो जाता है V1 dash, और M2 का ह हो जाता है V2 dash, velocity बदल जाता है after collision, लेकिन momentum हमेशा conserved रहेगा, मतलब, M1 V1 plus M2 V2, ये था initial momentum, starting में, it will be equal to M1 V1 dash plus M2 V2 dash, और important चीज़ है, conservation of momentum, हर case में, हर type के collision में conserved रहेगा, ये जो energy वाला है, मैं क्यों ignore करने बोलना हूँ, क्योंकि energy वाला चीज, elastic में रहेगा, inelastic में नहीं रहेगा, complicated हो जाता है, momentum हर case में, collision है, लगा सकते हो, एक ही बस criteria है, कि no external force acts, वो अगर collision का question है, तो वो no external force acting वाला case ही देंगे तुमको, momentum of individual particles changes, देखो, इसका M1 V1 से M1 V1 dash हो गया, individual particle का change हो सकता है, लेकिन, overall, total sum रहेगा, हमेशा conserved, okay, यहाँ पे perfectly elastic collisions का दिया हुआ है, perfectly elastic collision in one dimension, मतलब head-on collision वाला case है, तो यहाँ पे U1, U2 initial velocities है, V1, V2 final velocities है, M1, M2 दोनों masses है, तो यह दो formula students, मैं recommend करूँगा, कि तुम लोग, इन दोनों को याद रखो, मैं इसलिए बोल रहा हूँ, क्योंकि, this is a very common kind of formula, जहां से questions आते हैं, और इसको derive करने में लगता है, काफी जादा time, तो इसको examination होँ में derive करने जाओगे, बहुत time निकल जाएगा, इसलिए इन formulas को याद रख लो, क्योंकि यह अकसर तुम्हें काम दे देंगे, यह तुम्हें directly क्या बताते हैं, यह तुम्हें directly यह बताते हैं, कि दो masses हैं, दोनों का speed suppose, U1 है, इसका U2 है, इसका mass M1, M2 है, तो धक्का खाने के बाद, इसका speed अगर V1 हुआ, इसका V2 हुआ, वो V1 और V2 के values क्या होगे, directly आ जाते हैं, क्योंकि इसको अगर तुम examination hall में derive करने जाओ, तो एक तो coefficient of restitution से जाना पड़ेगा, जो हम लोग बाद में पढ़ेंगे, यह तो kinetic energy से जाना पड़ेगा, उसमें time जा है, ठीक है, फरक नहीं पड़ता, नीचे denominator सेम रहेगा, M1 प्लस M2, इसका भी M1 प्लस M2, दोनों का सेम, denominator सेम है, numerator में तुम इसको याद रख सकते हो, जिसका भी speed है, दूस्रे वाले का 2 M1 U1 है, दूस्रे मास का initial momentum, इंटू 2, और उधर M2 माइनस M1 इंटू U2, जस्ट एक formula को अगर याद कर लो, अगला formula देखो, सेम, जस्ट इसका reverse है, U1 और U2 के जगह reverse हो गया, that's it, ठीक है, तो इन दोनों formulas को, I will recommend कि तुम याद रखना, Okay, body of mass M1 moves with kinetic energy K, undergoes elastic collision with another body, अच्छा, अगले वाला formula यहाँ पर आगया, first part, M2 rest, kinetic energies as a fraction of KR, okay, elastic collision में, kinetic energy, total, जो initial kinetic energy है, वो डिवाइड हो जाता है, between two of them, given by this, इनका, फिर से में बहुत जादा heavy derivation पर नहीं जा रहा हूं, क्योंकि derivation इन में तुम्हें उत्ता लगेगा नहीं और यह formulas भी directly बहुत popular नहीं है, इसलिए मैं बता रहा हूं, थोड़े uncommon formulas हैं, बट तुम्हें examination hall में यह थोड़ा advantage दे देंगे in terms of time, तो उसके मताबिक इनको याद रख सकते हो, ठीक है, यह वाला मैं बोलूँगा कि रट्टा मत मारो, अगर examination hall में लगा, तो you can derive it over there, kinetic energy वा momentum वाला, velocity वाला याद रखो, इसको याद रखने की जरुरत नहीं है, okay, I've just put it over here, अगर perfectly inelastic head-on collision है, perfectly inelastic head-on collision किसको बोलते हैं, perfectly inelastic उसको बोलते हैं, जब दो masses टकराने के बाद, एक single mass बनके जा रहा है, एक single mass बनके जा रहा है, जैसे दो clay balls होगे, सबसे common example होता है, clay ball क दो clay balls आएं, दोनों clay balls को तुमने टकराया, वो चिपक जाएंगे एक साथ, बाकि उनका movement वो चिपक के हैं, तो अगर दो masses ऐसे टकराते हैं, कि after the collision, they behave as one mass, तो उसको हम लोग बोलते हैं, perfectly inelastic collision, perfectly inelastic collision का defining property यह होता है, कि उसमें kinetic energy का loss सबसे जादा होता है, it's maximum, inelastic में कु perfectly inelastic में, maximum kinetic energy का loss होता है, okay, common velocity, यह वाला, देखो, अगर इसका speed है, M1, दोनों का direction सेम करते हैं, direction उलट गया, तो चीज बदल जाएगा, M2, और final velocity है, V, then सिर्फ conservation of momentum से तुमारा क्या आएगा, M1 U1 plus M2 U2 is equal to, इसका, it's now behaving like a single body, with a mass of M1 plus M2, into V, तो V हो गया, M1 U1 plus M2 U2 by M1 plus M2, laws in kinetic energy का भी formula, अगर direct लगाना चाहते हो, लगाओ, मेरा recommendation है कि मत लगाओ, जब जरूरत पड़ेगी, derive कर लेना, derive मतलब, यह formula derive नहीं करना पड़ेगा, values के according answer निकालना, formula रट्टा मत मानने जओ, okay, if the particles are traveling in opposite directions before colliding, then similar formula है, बस U1 plus U2 हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे, याद रखना, जब भी U1 और U2 बिठाओगे, direction के according positive और negative लगाना है, questions करेंगे, मैं जस्ट अभी theory के उपर से जा रहा हूँ, U1 और U2, अगर same direction में है, then it is U1 minus U2, लेकिन अगर U2 इस direction में है, तो U2 को हम minus U2 करेंगे, तो minus of minus would make it plus, यह even momentum के relations में भी true है, तो उसका ध्यान रखना, कि तुम्हारा velocity opposite directions में है, कि same directions में है, accordingly तुम डालना, इसलिए मैं बोलना हूँ, इन formulas को रट्टा मत मारो, momentum वाला याद रखो, और इसको याद रखो, इसमें U1 और U2 accordingly, अगर सामने वाला direction positive define कर दिया है, तब U1 उस साइड है तो positive, अगर दूसरा माज भी उसी ताइप जा रहा था, तो U2 भी positive, अगर वो इस साइड आ रहा है, तो U2 negative, तो इसको इकमात रखो, इस formula को, इस formula को, याद रखने की ज़ुरत नहीं है, यह formula तो ऐसे ही जट से निकल आएगा, ठीक है, don't remember this or this formula, get the answer, simple kinetic energy निकाल सकते, initial or final, subtract करके, वो easier होता है than using this, इसमें तुम गलती करने के chances बढ़ जाते हैं, चलो, यह है common question, this is the ballistic pendulum, ballistic pendulum का setup है, कि एक pendulum लटक रहा है, at rest, और मैंने इस side से एक गोली मारी, वो गोली जाके, यहाँ पे hit की, okay, that bullet goes and hits into this, और सो हो सकते, वो pendulum को ऐसे आगे लेके चला जाएगा, pendulum will move on its path a bit, तो यहाँ पे, जो collision होता है, that is a perfectly inelastic collision, क्यों, क्योंकि यह bullet, इसमें लगने के बाद, यह दोनो, एक साथ, बुलेट अंदर धंस जाता है, and then they move as one complete mass, बुलेट अंदर है, तो यहाँ पे perfectly inelastic collision लगेगा, तो question पूछा जाता है, कि pendulum किस height तक उठेगा, generally यह, या फिर नीचे का velocity, either of these two, पूछा जाता है, तो देख लेते हैं, पहले, कि कैसे आएगा, क्या आएगा, we'll derive the entire thing, क्योंकि एक type का question है, which is important, सबसे पहले, momentum conservation, वो step 1, हमेशा step 1, momentum conservation के according, initial momentum क्या है, सिर्फ mv0, यह तो at rest है, capital M, इसका mass suppose capital M था originally, यह तो at rest है, तो initial momentum, is just mv0, that is equal to the final momentum, final momentum में, total mass अब हो गया है, capital M plus small m, और suppose right after collision, its speed is v, so right after and right before collisions को देखना है, मेरे को, speed is v, that is capital M plus small m, into v, मतलब v is equal to, capital M plus small m, ah sorry, small mv, small mv0, divided by capital M plus small m, मतलब यह धसने के बाद, इसका speed है v, अब बस तुमें निकालना है, work power energy के according, कि यह किस height तक जाएगा, तो simple है, right now, इसका kinetic energy कितना है, इसका kinetic energy होगा, half capital M plus small m, क्योंकि total mass अब यह है, और उसका speed है v, into v square, is equal to mgh, kinetic energy इस भी equal to potential energy, तो m के जगा भी यहाँ पे, capital M plus small m आएगा, into gh, ठीक है, क्योंकि वही मास उठ रहा है, इनको हटाओ यहाँ से, तो v square is equal to, sorry, v is equal to root over of, 2g, अचा हमेरे को h चाहिए था न, माई बाद, हमें h चाहिए था, तो हम लोग इसको h के terms में लिखेंगे, h is equal to v square by 2g, which is equal to, v हमारे पास है, it is 1 by 2g into mv0 divided by capital M plus small m whole square, that is the height that it will rise to, ठीक है, बस simple kinetic energy यह से, तो यहाँ पर देखो, मैंने कोई formula नहीं लगाया, kinetic energy क्या होगा वगेरा वगेरा, जैसे दियें, accordingly derive करो, work power energy के according, अल्राइट, चलो, अगला important concept होता है, coefficient of restitution, students, किसी को भी कोई भी doubt हो, do let me know in the chat, मेरे को चाट में पूछ रो कि सर यह वाला part clear नहीं हो, दोबारा बताना या इसको थोड़ा अलग से explain करना, I will do that, okay, coefficient of restitution पे आते हैं, again a very important point, और इसको actually, मैं बहुत importance इसलिए देता हूँ, क्योंकि इसके बदालत, काफी सारे, काफी सारे questions, easier हो जाते हैं, जहाँ पे तुम्हारा शायद, even elastic collision में, जहाँ पे kinetic energy का relation लगाओगे, तो और मुश्किल हो जाएगा, काइनिक energy का relation लगाओगे, और मुश्किल हो जाएगा, coefficient of restitution लगाओगे, तो आसान होगा, we'll see, तीरो कौन सा बार्ट रिपीट करना है, just let me know, previous question, यहाँ पे, okay, when this bullet collides, there is an inelastic collision, तो initial momentum, final momentum के साथ equal होगा, वो type of collision पे depend नहीं करता है, वो हमेशा true होता है, initial momentum सिर्फ इसका है, इसका speed 0 है, तो initial momentum बस इसका है, तो mb0, फाइनली दोनों टकरा गए, दोनों टकरा के, एक साथ move करना स्टार्ट के, विद स्पीड वी, तो final momentum इस capital M plus small m into v, तो वहाँ से आया, v वाला पार्ट, अब energy अच्छा है, energy वाले पार्ट में, energy में मैं भूल गया, इसके बारे में, यह वाला पार्ट मेरा हो गया, है, तो वो kinetic energy ही, इस potential energy में change हो जाती है, तो kinetic energy here is equal to potential energy here, तो उसके according मैंने वही किया है, kinetic energy, potential energy, और हर बार मैंने capital M plus small m किया है, क्योंकि, अब collision हो गया है, अब सिर्फ एक ही मास है, capital M plus small m, वो bullet अंदर धंस चुका है, तो उसके according, बस काट कूट के हमारा आगया, that is our answer, ठीक है धीरो, चलो, next चाहते है, coefficient of restitution पे, good afternoon Manish, चलो, before collision, the particles approach each other, अच्छा, यह अलग-अलग cases है, फिर coefficient of restitution का point आएगा, ठीक है, लेखो, किस-किस type के, पे collisions हो सकते हैं, यह दोनों type पे, एक तो बहुत obvious है, collision कभ हो सकता है, यह ball है, ये ball है, दोनों एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं, collision होगा, यह तो सोचने की बात नहीं है, बाकिज जो places हैं, जहांपर दोनों इस direction में जा रहे हैं, या दोनों उस direction में जा रहे हैं, वहाँ पे collision specific category पे ही होता है, specific condition पे ही होता है इस पे collision तभी होगा अगर V1 is greater than V2 और इसको logically समझ सकते हो only if V1 comes faster तभी इसको hit कर पाएगा अगर V2 का speed V1 से जादा है तब तो V2 आगे निकल जाएगा V1 कभी पकड़ी नहीं पाएगा उसको और opposite case में यहाँ पे V2 should be greater than V1 नहीं तो धक्का होगा यह नहीं V2 को पहुँचना है V1 तक तो इसलिए it has to be over that, it has to be greater इस case में no possibility of collision तो नो opposite side जाएगे तो no possibility of collision हाँ किसी भी type के collision में momentum conserve रहता है energy रहे ना रहे, momentum हमेशा conserve रहता है हाँ बस एक criteria तुम्हें देखना है कि कोई अलग से forces नहीं है कोई external forces नहीं है, internal forces होते है, external मतलब जिस moment पे collision वह उसी moment पे तुमने दूसरी बाहर से धक्का भी मारा या maybe वो collision ए gravity वाले space में हो रहा है तब चीजें बदल सकती है थोड़ी, तब उस moment of collision पे नहीं लगा, moment of collision पे तुम्हें अलग से study करना पड़ेगा ठीक है, सिर्फ external force हटाना पड़ेगा and this holds true, momentum holds true अच्छा, after collision, क्या-क्या possibilities है, this is a possibility, obviously अगर आए है, दोनों छिटक के अलग-अलग जा रहे है this is a possibility, this is also a possibility, ठीक है, this is also a possibility, देखो, यहाँ पे after collision के time, V1 शुद बे ग्रेटर देन V2 क्योंकि पहली बार यह V1 था, यह V2 था, अगर दोनों उस तरफ जा रहे हैं, तो V2 शुद बे ग्रेटर देन V1, नहीं तो वो कभी टक्राएं नहीं पाएगा लेकिन टक्राने के बाद, V1 शुद बे ग्रेटर देन V2 क्योंकि अगर V1 greater than V2 नहीं है, तो कैसे होगा, V2 तो आगे जाही नहीं पाएगा तब V1 को faster निकल जाना पड़ेगा, V2 को slower होना पड़ेगा तब तो before collision, after collision वाले cases अलब होगे अगर दोनों same side में हैं, तब V2 शुद बे ग्रेटर यह after collision cases है पिछले वाले before collision cases थे, इनसे you will get questions ओके, ये वाला case is not possible, क्योंकि याद रखना एक collision के बाद फिर से collision नहीं हो सकता, बिना कोई external force के, कुछ बीच में कोई spring नहीं है कुछ नहीं है, तो ये वाला दूसरा collision हो ही नहीं सकता, तो ये वाला case is not possible after collision, तो हर case में तुम देखो, collision होने के लिए, क्या चाहिए है there should be a velocity of approach, मतलब there should be, they should be approaching relative velocity के point of view से भी अगर सोचो, they should be approaching और collision के बाद, they should be drifting apart, they should be reproaching या separating ये important होता है, किसी भी collision के लिए, कि before collision, they should be coming closer after collision, they should be going further apart, जो भी velocity criteria उसको satisfy करेगा, उस type का collision हो सकता है तो इसलिए हम लोग एक quantity डिफाइन करते हैं, जिसको e से represent किते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं, coefficient of restitution, which is relative velocity of separation after collision divided by relative velocity of approach, ये अकसर relative velocity of reproach भी बोला जाता है, separation को reproach बोला जाता है, और उसको तो approach बोला जाता है, मतलब, जो भी relative velocity होगा, दोनों के बीच में, before separation और after separation, उन दोनों का ratio यहाँ पर, वही है coefficient of restitution, और तुम्हें दिखेगा कि ये कितना powerful tool है, कितना powerful tool है, काफी questions तुमाहें इसके बदौलत हो जाते हैं, तो चलो, यह वाला question करते हैं, ठीक है, let's do this question over here, यह वाय, find the coefficient of restitution for the velocities before and after collisions as shown in the figure, तो before collision 5 and 3 है, तो सबसे पहले लिख लेते हैं, coefficient of restitution का formula क्या है, it is relative velocity after collision, after collision, divided by relative velocity before collision, ठीक है, after collision relative velocity क्या है, after collision relative velocity is 4 meters per second, क्यूंकि देखो, अगर तुम इसके point of view से उसको देखो, relative velocity क्या है, it will be 2 plus 2, क्यूंकि इस गोइंग और opposite, opposite जा रहे हैं दोनो, तो speed add होगा, so उपर वाला पार्ट होगा 4, नीचे, while coming towards each other, जब पास हा रहे, तब भी velocities add होगा, relative velocities, because they are coming towards each other, तो दिवाइद बाइद बाइट, 5 plus 3, तो इस केस में, तो इस केस में, the coefficient of restitution is going to be half, yes, correct resource, it is going to be 0.5, बाग की students भी, do put it, अगर कोई question आता है, question usually लिखा रहेगा, it's a question, अगर कोई derivation है or anything, I'll do it myself, लेकिन questions पे, साथ में, do try to solve, और chat में डालते रहे हैं, इस resource ने डाला अभी, do put it in the chat, okay, तो यह हो गया coefficient of restitution, कुछ important points, for elastic collisions, coefficient of restitution is always equal to 1, ठीक है, coefficient of restitution, elastic collision में equal to 1, inelastic में between 0 to 1, and perfectly inelastic, जहाँ पे दोनों चिपक जाते हैं, वहाँ पे it will be equal to 0, यह easily समझ सकते हो, क्योंकि coefficient of restitution में, velocity of separation by velocity of approach है, perfectly inelastic में तो दोनों चिपक गए, तोनों में कोई separation velocity है ही नहीं, separation velocity is 0, इसलिए coefficient of restitution becomes 0, okay, in case of perfectly inelastic collision, kinetic energy loss is maximum, जैसे हमने किया, for perfectly inelastic collision, E is equal to 0, यह तो अल्रदी दोबारा लिग दिया, velocity of separation is 0, hence the bodies move together after collision, okay, जो अभी अभी जो बताया है, वही चीज़, okay, एक और question करते हैं, अच्छे, यह अच्छा criteria, यह काफी popular है, यह अच्छी जही अध्वांस के किसी एक pattern में था, similar type का, exactly यह नहीं बर similar type का, लेकिन यह उसका broken down version है, जैसे मैंने इसको 3-4 questions में फ्हलाया है, अलग-अलग चीज़े, जो जही अध्वांस में एक ही question में दी गए थी, तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, a ball is released from a height h, determine the height to which the ball will bounce back after collision with floor, given coefficient of restitution for collision with ground is e, तो सबसे पहले scenario को समझते, scenario है कि, ऐसे ground है, तुमने एक ball को drop किया है, from a height h, यह वाई क्या, determine the height, from a height h, हाँ, एक height capital H से तुमने ball को drop किया, अब ball जब आके earth के साथ bounce कर रहा है, उस bouncing को भी हम treat कर सकते हैं, like a collision, जहाँ पर earth है, earth का दिखो, अगर कोई body बहुत massive हुआ ना, उसका दूसरे body के साथ, अगर collision हुआ, हलके body के साथ, वो दूसरे body का जो बड़े body का speed literally change हो गा है नहीं, वह आज जो था वही है, तो earth को मैं at rest अगर पकड़ लें, तो technically, यह आया, इतना height गिनने में, collision से just पहले, इसका speed क्या होगा, इसका speed होगा, v1 will be equal to root 2 gh, यह हम लोग का standard formula है, हमने basic इसी में पढ़ा था, motion in a straight line में पढ़ा था, okay, हाँ, elastic नहीं होगा, बता दिया है, coefficient of restitution बता दिया है, अगर elastic होगा, तो वो लोग specifically question में बताएंगे, कि elastic collision है, यह बता देंगे कि e is equal to 1, यहाँ पर e दिया होगा है, coefficient of restitution दिया होगा है, उसके बदॉलत, उसके basis पर मेरे बाखी चीज़े निकालनी है, yes results, that would be it, चलो, तो यहाँ पर v1 speed के साथ आए, और suppose यह bounce back करता है, at a speed of say, इसको v0 कहते हैं, इसको v1 कहते है, v1 मतलब पता चलेगा कि first bounce के बाद उसका speed क्या होगा, तो coefficient of restitution e will be equal to velocity of reproach क्या है, velocity of reproach ही v1 है, क्योंकि earth तो at rest है, earth के point of view से इसका speed, इसी का speed है v1 ही है, तो v1 divided by the speed of reproach, speed of reproach फिर से v0 ही होगा, क्योंकि earth is at rest, तो divided by v0, तो v1 becomes equal to e v0, अब bounce करने के बाद यह suppose एक certain height तक उठेगा, which we'll call as h1, तो उस height तक उठने के लिए उसके पास इतना speed है, v1 speed है, तो v1 speed से वो कितना height तक जाएगा, easy, h1 is going to be equal to v1 square by 2g, again known relation ने हमारा ही है, जो भी speed से launch किये, कितना height तक maximum height जाएगा, it will be that square by 2g, v1 की जगा हम e v0 अगर बिठाते हैं, we get e v0, e square v0 square, divided by 2g, अब v0 square by 2g क्या है, वही h है, इस relation को देखो, यह v0 है by the way, v0 square by 2g ही h है, मतलब h1 becomes equal to e square into h, तो पहले bounce के बाद, उसका height जाएगा, it will become e square times of the initial height, अब हम यहाँ पर नहीं रुख सकते हैं, हमें एक pattern निकालना है, हमें एक pattern निकालना है, कि यह v1 से अगर bounce back करता है, maximum height h1 तक जाता है, फिर जब वो वापस आएगा, जब वापस इस point पर आएगा, तब उसका speed नीचे v1 रहेगा, याद रखो, यह एक bounce के बाद, उपर जाके वापस आ रहा है, तब उसका speed v1 रहेगा, क्योंकि जो भी speed से launch वा, उसी speed से वो फिर से hit करने आएगा, तो जैसे ही वो v1 speed से hit करने आया, सपोज हिट करने के बाद, उसका speed हुआ v2, v2 is the speed after the second bounce, तो v2 भी similar condition पर होगा, बतलब तब की बार, second bounce के time, coefficient of restitution, e will be equal to v2 by v1, e will be equal to v2 by v1, क्योंकि coefficient of restitution तो बदलेगा नहीं, वो standard है for that collision, तो उसके according I will get, v2 will be equal to ev1, h2 will be equal to v2 square by 2g, which will be equal to e square, v1 square by 2g, which means h2 will be equal to, अब v1 square क्या है, v1 square itself is e square v0, तो तुमारा आएगा, e to the power v0 square by 2g, जो क्यों होगा, e to the power 4 into capital H, v0 square by 2g ही capital H है, तो अब कुछ pattern देख रहा है, pattern यह है कि, पहले bounce के बाद e square by h हुआ, e square h हुआ, second bounce के बाद e to the power 4 by h हुआ, अगर आगे भी करते जाओगे, तो तुम्हें दिखेगा, तुम्हें दिखेगा कि, अगर तुम h3 निकालते हो, मतलब पहला bounce, second bounce का height, third bounce के बाद height क्या गया, तुम अगर similar method से जाते हो, तब की बार याद रखना, e will be equal to v3 by v2, अगर उस रस्ते से जाते हो, तो h3 तुम्हें तुम्हें आएगा, e to the power 6 into h, मतलब, the standard relation is that, hn, nth bounce के बाद height, is equal to, e to the power 2n into h, e to the power 2n into h, not proportional to e square, e to the power 2n, you have to take care कि कितने bounce हुए है, कितने bounce के बाद वाला height तुम निकाल रहो, so it is e to the power 2n into h, okay, चलो, I hope this is clear to students, bouncing वाला case, let's move ahead अगले question पे, similar चीज है, अच्छा, यहां पे बूचा है, total distance travelled, can we calculate how many, देखो, यह अच्छा question है, how many times will it bounce, theoretically, it will bounce infinite number of times, अगर पूचा जाए, theoretically, it will bounce infinite number, हर बार height कमता जाएगा, but technically, तुम पूच रहो, how many times it will bounce, मतलब, height, after a bounce is 0, मतलब उठी नहीं रहा, अगर वो करते हो, तभी possible होगा, अगर, your e to the power, sorry, your n becomes equal to infinity, तभी वो चीज़ पॉसिबल हो सकती है, okay, n becomes, याद रखना, e is a fraction, less than 1, इसको मत सोचो, कि e to the power 2n, तो इसको बढ़ाएगा, बढ़ाएगा नहीं, e is a fraction, तो हर bounce के साथ, कमता जाएगा, you need infinite bounces, to actually come to rest, technically, रियल लाइफ में अलग होता है, रियल लाइफ में, क्योंकि ये, और भी जगा पे एनर्जी जा रहा है, और रियल लाइफ is a bit different, from practical case, from the theoretical case, लेकिन theoretically, इस शुद टेक infinite bounces, चलो, यहाँ पर में पूछा है, total distance travelled by the ball, total distance travelled by the ball का मतलब है, ये ball ऐसे गिरा, ऐसे हुआ, फिर अगला bounce, अगला bounce, अगला bounce, ये हर बार ये, फिर इत्ता height, फिर इत्ता distance, हर बार, total कितना distance travelled किया वो, before it comes to rest, comes to rest, infinite वाला case है, जो हम लोग यहाँ पर इस्तमाल कर सकते हैं, तो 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 टोटल distance travelled, स्पेस है हमारे पास, हाँ, ये देखो, हाइट है, अगले bounce में, इस्तेंस travelled, विल बी 2 E square H, क्योंकि E square H तक तो height उठेगा ये, उठने के time E square H travel करेगा, उतरने के time E square H travel करेगा, फिर E to the power 4 H, उठने के time E to the power 4 H, उतरने के रहेगा, तो technically the total distance travelled, total distance travelled will be equal to H plus 2 E square H, plus 2 E to the power 4 H, तो सिफ पहले वाले के time ही मैंने H लिया है, 2 का factor नहीं लिया है, क्योंकि वो बस गिर रहा है H, अगली हर बार उसको उपर जाना है और नीचे आना है, इसलिए दो बार का आता है, उस distance का, प्लस ऐसे ऐसे चलता जाएगा, तो यहाँ पर मैं इसको लिख सकता हूँ, H plus, यहाँ पर मैं 2 E square H, अगर कॉमन ले लेता हूँ, तो मेरे पास रहेगा, 1 plus E square, plus E to the power 4, plus E to the power 6, so on, all the way up till infinity, infinite terms, अब क्योंकि E is a fraction less than 1, मैं समेशन निकाल पाऊँगा, up till infinity, I hope, सबको GP पता है, geometric progression पता है, तो ही लगाएंगे, H plus, 2 E square H, into this GP में, starting, first term is 1, divided by, 1 minus the common ratio, common ratio क्या है, common ratio is E square, 1 minus E square, अब ये थोड़ा simplify होगा, cross multiply करोगे, तो हाएगा, H को common ले लेते हैं सबसे पहले, cross multiply करोगे, 1 minus E square, plus, 2 E square, divided by, 1 minus E square, तो जो कि तुमें देगा, 1 plus E square by, 1 minus E square, into H, this is the, total distance traveled, by the particle, before it comes to rest, ठेक है, yes, correct धीरू, is us, correct, एक और important point पे ध्यान देन, in questions, they might, instead of telling, asking for distance traveled, वो एवन तुमसे पूच सकते हैं, what is the displacement, कि वो बाउंस कर रहा है, total displacement क्या है, before it comes to rest, total displacement, total displacement, is equal to just H, is equal to just H, क्यों, क्योंकि सिर्फ इसी का distance में displacement रहेगा, बागी हर बार तो अगर positive displacement है, negative है, positive है, negative है, वो सारे cancel करते जाएंगे, और technically, तुम अपने point of view से सोचो, तुमने यहां से छोड़ा था, जो भी हुआ हुआ भूल जाओ, end में वो यहां पर है, बस, total displacement is H, तो be mindful, क्या पूचा गया है, distance पूचा गया है, कि displacement, अच्छा, इसका एक और पाट है, total time taken by the ball to come to rest, तेक्ये, फिर इसका time निकालना है, कितना time लगा, फिर इसका, फिर इसका, so on and so forth, ठीक है, सारे times को add करने पड़ेंगे, मुझे, total time निकालने के लिए, तो generally, time का formula होता है, time का formula होता है, root over of 2H by G, यह होता है, formula for free fall, यह होता हाइट तक उठने के लिए, कितना time लगेगा, तो पहला जो case है, जब सिर्फ गिरा, just to fall, in that, let's call that time T0, T0 will be root over of 2H by G, कितना time गिरा है वो, that is the time it takes, अगली बार, it climbs up, so it is root over of 2E square H, कियोंकि it goes to height of E square H, next time पे, E square H divided by G, लेकिन इसके बाद, सामने एक factor of 2 आएगा, फिर से वही logic, क्योंकि पहला part, यह time एक बार इतना गिरता है, अगला हर बार उसको उपर जाने के time, 2E square H by G लगेगा, नीचे हते के नहीं उठना लगेगा, तो अगला हर, after collision, every jump, will take double that time, तो उसको हर बार double लगाते हुए जाना पड़ेगा, T2 will be equal to, इसको actually simplify E square है, तो इसको निकाल सकते हैं as, इसी पर यहीं पर लिख देते हैं, 2E root over of, 2H by G, ठीक है, second bounce के बाद कितना time लगेगा, that will be, फिर से 2E square होगा, 2H by G, 2E square क्यों, क्योंकि अंदर पे E to the power 4 आता, E to the power 4 को, root से बाहर निकाले as E square, तो technically the total time, technically the total time is, T0 plus T1 plus T2, ऐसे, T will be equal to, T0 is root over of, 2H by G, plus 2E, into root over 2H by G, plus 2E square, root over 2H by G, and so on, infinite terms तक चलता रहेगा यह, तो यहाँ पे, T is equal to, 2H by G, plus, 2E root over 2H by G, start करते हैं, तब हो जाएगा, 1 plus E plus E square, so on, फिर से वहाँ पे एक GP बनता दिख रहा है, तो यहाँ से थोड़ी चीज़े, common ले लेते हैं, पहले ही, root over 2H by G, 1 plus 2E, फिर इसके GP का, first term is 1, divided by, common ratio is E, तो 1 minus E, GP का formula लगाया, तो we have, root over 2H by G, into, cross multiply करें, similar, 1 minus E plus 2E, divided by 1 minus E, is equal to, 1 plus E by 1 minus E, into, root over 2H by G, that is the answer, that is the total time, taken for it to stop, okay, correct resource, ठीक है, students, let's move on, अगले question पर, यह बाउंसिंग वाले के, तीनो जो important चीज़े, वो सारी निकाल दिये, height, distance traveled, time taken, speed, सब कुछ निकला हुए, okay, so any kind of question, you get from here, हो जाएगा, इस वाले question को करते है, a heavy block of mass M, collides with a small block of mass small M, as shown, determine velocity of the small block, just after collision, if E is equal to half, and capital M is much much greater than small M, अब इस point का मतलब ध्यान से समझो, capital M, much much greater than small M का मतलब है, consequence है, कि ये after collision भी, इसका speed change नहीं होगा, after collision भी, इसका speed change नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि इतना हाई है, विकन अप्रोक्सिमेट कि इतना नोट चेंज, तो दो दो कितनी आसानी से हो जाएगा, इसका with the coefficient of restitution, according to the coefficient of restitution, velocity of approach क्या है, velocity of approach is 30 meters per second, velocity of approach is 30 meters per second, velocity of reproach क्या है, ये तो 20 meters per second से ही उधर जा रहा होगा, ये उधर जाएगा with the speed V, आया धका खाया, ये as it is जा रहा है, ये उधर चिट अगे अब, with the speed V, वो V ही हमें निकालना है, तो अगर वो side V से जा रहा है, और ये it continues to move at 20 meters per second, तो velocity of, velocity of the reproach, velocity of ये वाला होगा, it will be V minus 20, E का वैलू दिया हुआ है as half, तो half into 30, plus 20 is equal to V, ये हुआ 15, 20 plus 15, V is 35 meters per second, देखो, किती आसानी से हो गया, coefficient of restitution से, अगर मैं इसी को, conservation of momentum लगाता, फिर उसके उपर मैं लगाता, इवेन वो वाला, kinetic energy का formula, बोहुत फैलता, तुम चाहते हैं, तो यहां पे, यू कुट आभ यूस्ट देखो, वो लॉजिक था, क्या कहते हैं, जो हमने formula किया न, V1 और V2 के, वो M1 minus M2 divided by M1 plus M2 into U1, plus 2 M2 U2 by M1 plus M2, वो वाला भी लगा सकते थे, लेकिन वहां पे भी तुम्हें बहुत जादा सोचना पड़ता, वहां पे तुम्हें ये approximation अलग से लगाना पड़ता, तब जाके तुम्हारे answer आते, coefficient of restitution is a lot quicker and a lot simpler, ओके, चलो, let's move ahead अगले question पे, यहाले तो कर लिए हमने, अरे, इसकी answer कैसे छप गया यहां पे, मैवै, जो भी यहाले देखी लेते हैं, large ball moving with a speed 10 meters per second, elastic collision with a dust particle of negligible mass, moving in the same direction with a speed of 2 meters per second, यहां पे, velocity of dust particle just after collision, देखो, यहां पे, coefficient of restitution दिया हुआ नहीं है, लेकिन बताया हुआ है, elastic collision, मतलब, coefficient of restitution is equal to 1, और उसके बदावलत हमने solve किया, उसके बदावलत हमने solve किया, coefficient of restitution को 1 बिठाया initially it is 10-2 same direction में इसलिए relative velocity will be 10-2 और after collision it is moving with a speed V तो वहाँ पे V राश माइनस 10 according दी मेरा आगया 18 meters per second तो coefficient of restitution is very powerful अगर मैं इसको elastic collision से तब मेरे को वो method लगाते है formula लगाते है या फिर kinetic energy के थ्रू लगाते है बहुत जादा time गुजरता इसको करते है खुद से says two masses 2m and m move with a velocity 2v and v as shown determine the velocity of both masses just after their elastic collision ठीक है 2m और m है moving with a velocity 2v and v initial velocity यह है तुम इसको इससे भी कर सकते हो या चलो दो question उससे किये एक formula लगाके कर लेते है formula क्या है formula था v1 is equal to m1 minus m2 divided by m1 plus m2 into u1 plus यह सारी चीज़े मैं बताते हुए जाऊँगा तो मैं तब पता चलेगा formula में values डालते हैं गैसे 2m2u2 divided by m1 plus m2 and v2 थोड़ा space देखे करते हैं तब भही पर calculation हो जाएगा v2 would be m2 मैं same चीज़ बस m1 और m2 के जगह बदल दो m1, m2, u1, u2 के m1 plus m2 into u2 plus 2m1, u1 divided by बातारो यह याद रखना बहुत मुश्किल नहीं एक बार पैटन दिख जाना formula में कि जिसका भी निकालने उस नीचे वाला पार तो हर जगह सेम उपर के पार में एक पार में मैं मैं एक में तू m2, m, u रहेगा v1 के time, m1 minus m2 और दूसरा वाला m2 के साथ आएगा so on, याद रखोगे तो देखना, यह मैं बताऊंगा तो exactly हो गाए नहीं तुम लोग को दो तीन बार formula को देखना, एक pattern ढून लेना pattern मिल चाएगा तो easily याद रहेगा जितना भी complicated लगेगे तो इसके according v1, चलो इसको मैं body 1 पकड़ता हूँ, इसको मैं body 2 पकड़ता हूँ तो speed m1 minus m2, m1 है 2m, minus m2 है m divided by 2m plus m is 3m into u1 इसका speed है 2v plus 2m2 m2 तो m2 है 2m by 3m into u2 है v तो ये क्या आएगा ये आएगा m by 3m so 2m v by 3m इधर भी 2m v by 3m technically m कट जाएंगे सारे ये आएगा 2 by 3v m by 3 2 by 3v इधर भी 2 by 3v तो v1 आएगा 4 by 3v और इसका क्या होगा इसके case में m2 is equal to m m minus m1 है 2m divided by m1 plus m2 is 3m plus 2m1 u1 2 into तो यहाँ पे 2 into 2m into 2v divided by फिर से 3m m's को काटो सबसे पहले m को काटो तो मेरा इधर पे क्या आएगा इधर पे आएट v by 3 अच्छे यहाँ पे एक v b s साथ में u2 was just v तो यहाँ पे आ रहा है space है क्या और एक और space था तो इसका आ रहा है v2 का रहा है this part gives you minus v by 3 और इस part का आएगा 8v by 3 जो की होगा 7v by 3 तो v2 is 7v by 3 and v1 is 4v by 3 that is the answer हाँ नेहा doubt है पूछ लो ओके तो देखो यह वाला method एक तो formula याद रखना है और लंबा जाता तुम लोग खुद कोशिश करना है इसको with coefficient of restitution 1 के साथ जो हमने पिछले methods कि है उसके method से करो comparatively काफी जादा faster आएगा नेहा अगर तुमारा कोई doubt है पूछ लो मेरे को चाट में ओके चलो आगे चलते हैं इसस्ट्व मासस 4 kg 2 kg moving in opposite directions with speed of 2 meters collide opposite direction में आ रहे हैं determine the speed of both masses after collision coefficient of restitution दिया हुआ है elastic से करो ना as in coefficient of restitution के point of view से बोल रहे हो coefficient of restitution इसमें लगा के देखो तुम इसमें coefficient of restitution लगा के देखो तुमारा same तरीके से आएगा similar तरीके से आएगा लेकिन उसके साथ तुम्हें यहाँ पे momentum के relation भी लगाने पड़ेंगे okay momentum के relation भी तुम इसके साथ साथ लगा सकते हो okay 4 kg यह case करते है कि यह 4 kg है यह 2 kg है यह आ रहा है 2 meters per second यह भी आ रहा है 2 meters per second ठीक है दोनों collide करने के बाद अलग अलग जाएंगे दूस्तरे का speed भी नहीं पता है हम लोग को तो हम लोग पहला equation निकालेंगे through the momentum ठीक है पहला equation निकालेंगे through the momentum so according to conservation of momentum so समझो बाद में I'm assuming कि टकराने के बाद दोनों opposite direction में जा रहे ठीक है इस बिफोर और आफ्टर का सीन है आफ्टर का सीन है यह 4 है यह 2 है यह इधर जा रहा है with the speed of v1 यह इधर जा रहा है with the speed of v2 ठीक है अब conservation of momentum के according मेरा क्या आएगा सबसे पहले 4 into 2 minus 2 into 2 minus मैंने क्यों लगा है क्योंकि इसका momentum opposite direction में 4 into 2 minus 2 into 2 is equal to यहाँ पे 4 into v1 4 into v1 minus 2 into v2 minus 2 into v2 अब यहाँ से मेरा आएगा यह 8 minus 4 will be 4 तो 4 v1 minus 2 v2 is equal to 4 मतलब 2 v1 minus v2 is equal to 2 यह है मेरा equation 1 यह है मेरा equation 1 equation 2 हम लोग को निकालना है from the coefficient of restitution उसके according उसके according velocity of reproach is v1 plus v2 divided by velocity of approach is 4 2 plus 2 एक साथ e का वैलू दिया हुआ है half so technically half यह इदर करोगे तो 2 तो v1 plus v2 is equal to 2 यह है मेरा second equation simultaneous solve करना है 2 v1 minus v2 is equal to 2 और v1 plus v2 is equal to 2 तो इसके साथ मैं इसको add कर देता हूँ 2 v1 minus v2 is equal to 2 first equation को मैंने बिठाया v2 कट गए I am left with 3 v1 is equal to 4 therefore v1 is equal to 4 by 3 meters per second अगर यह 4 by 3 हुआ तो यह इस equation से तो v2 निकाल सकते हो 3 by 4 आएगा अधिरू 3 by 4 आएगा 3 by 4 नहीं आएगा 4 by 3 आएगा and then v2 will become equal to 2 by 3 meters per second simultaneous solve कर गए okay students clear है किसी को कोई भी doubt है इसमें do let me know in the chat किसी को अगर कोई भी doubt है इस section में okay काफी नाए students join कर रहे है students हमने काफी आगे तक गए है अभी equal master special cases पर जाएंगे अगर session पसंद आ रहा है and if you haven't liked the session yet तो do like it हम लोग sessions को लाते हैं तुम लोग के लिए all we ask for return is just तुम लोग session को like कर दो चलो equal masses colliding ये कुछ special cases होते है तो special cases को बस देख लेते हैं जट से special cases है if before collision equal masses है if equal masses collide अलग-अलग speed से coming towards each other और even in the same direction फरक नहीं पड़ता अगर equal mass collide करते है then after collision they exchange their velocities okay they will exchange their velocities including the direction मतलब A body V1 speed के साथ उसकी तरफ उस साइड जा रहा था after collision B body V1 speed के साथ उस तरफ जाएगा so they will exchange their velocities including the direction okay जैसे यहाँ पे है A 2 meters A 10 meters B 2 meters same direction पे opposite भी नहीं आना है ऐसे जा रहा है after collision after collision A को मिल जाएगा 2 meters per second B को मिल जाएगा 10 meters per second they will exchange यह सिर्फ तब होता है जब दो मासेज आर इक्वल इसका at rest वाला केस भी होता है at rest वाला केस मतलब अगर यह at rest है suppose ball ऐसे है दूसरा वाल आके इसको टकराता है अगर equal mass हुआ दोनों में फिर से velocity exchange होते है according to that M A अब rest वे हो जाता है B उसपीट से जाता है मतलब यह खड़ा था यह आके hit किया अब यह रुख जाएगा यह उसपीट से आके जाना start करतेगा so they will exchange their velocities यह वाला एक case है जिसको तुम लोग काफी देखो कि newton's cradle बोलते है बहुत सारे ball लगे रहते हैं एक side pendulum जैसा एक side पर पकड़के उठा के मारोगी इधर जाएगा तो उस side से ball निकलेगा ऐसा नहीं कि sub में जाएगा जैसे यह सारे अगर in contact है और यह A आके इसको hit करता है literally इसके through बहुत minute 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 collisions होते रहते है होके यहाँ पे यह जो F वाला piece है वो जाके निकल जाता है ओके बीच में और वो A आके इसके साथ चिपक गया यहाँ पे सिर्फ वो F वाला निकले है टेक्निकली बहुत चोट चोटो collisions हो रहे अंदर पे लेकिन तुम्हें उसको एफेक कभी दिखेगा निक और यह सारे यह तभी होंगे जिब सारे मासस इक्वल होंगे ओके नेक्स्ट वेन वन मासस मच मच ग्रेटर दन दी अदर मास् यह वाला केस हम लोगों ने अल्रेडी किया है कि अगर लाइटर पार्टिकल अंडर गोज हैड़न कोलिशन वित अ मच हायर मास् लाइटर παर्टिकल रिबाउंड सिफ दे समे विल वालो केgard केटर मैंक्रसी मेंघ अप्रोंट्री में मंच आपちゃ煩 है अगर हैविए और अबाड यहulan बस वो बड़ा वाला बड़ी मुवी नहीं खरेगा अगर उसका मास बहुत हाई रहा if heavier particle collides head on elastically with a much lighter particle at rest velocity of the heavier particle remains practically unchanged lighter particle moves with double the velocity of the heavier particle मतलब heavier particle अगर आ रहा है धीरे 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 lighter body को टकराता है heavier particle फिर भी उसी speed से जाएगा लेकिन lighter particle अब इसके double speed से मुव कर जाएगा अगे okay so just 2 extra cases special cases सोच सकते हो अगर use आ जाए कहीं पे then well and good नहीं तो again a bit uncommon यह derived भी हो जाते है बहुत simply okay question करते है body collides with another at rest if after collision first body comes to rest and final kinetic energy of the system is one third of the initial हम लोगे energy के थ्रू जाना ही पड़ेगा ठीक है तो यहां पे body collides with another body at rest first collision after collision first body comes to rest and final kinetic energy of the system is one third okay linear momentum of a system of masses is zero no no such criteria की zero होना पड़ेगा depending on the case हे मानश्यों हम हम अब हम लोग लोग को चुका है वो सारे lectures live इसी इसी चैनल पर तुमको मिल जाएंगे but now we are into collisions तो सबसे पहला suppose यह body है यह body है at rest ठीक है it is coming in with a speed यह वाय क्या ठीक है चुड़ा अज्यूम करते है इस coming in with a speed u इसका speed is zero collision के बाद collision के बाद यह body 1 है यह body 2 है collision के बाद body 1 rest पे चला जाता है और body 2 moves with a speed of cb right अब इसके according I can find out coefficient of restitution के बाद ओलत let's assume that the coefficient of restitution is e then e will be equal to v by u देखो relative velocity after collision relative velocity before collision इधर है v इधर है u क्यूंकि दूसरा body was at rest in all cases तो v by u मतलब v is equal to e u अब बताये वाय कि final kinetic energy of system is one third of the initial तो initial kinetic energy क्या था initial kinetic energy सिर्फ इसकी वज़े से था पेजे हम लों के पास initial kinetic energy सिर्फ इसकी वज़े से था तो k1 k initial is equal to half into let's assume यहाँ पे masses दिये हुए है m into u square equal masses होंगे तभी वो at rest जाके दूसरा वाला जा रहा है ठीक है half mu square and the final kinetic energy is equal to half mv square ठीक है final kinetic energy is half mv square यह equal masses पे चल दा है ठीक है क्योंकि इसमें सिर्फ speed v है अब बताया है कि final वाला one third of initial है मतलब kf is one third of k i उसके according half mv square is 1 by 3 into half m u square एक half m को हटाओ दोनों तरफ से यह v is equal to eu e square u square is equal to 1 by 3 u square u square cut gya e is equal to 1 by root 3 that is the coefficient of restitution it is 1 by root 3 is us won't be root 3 root 3 होई नहीं सकता क्योंकि coefficient of restitution का maximum value 1 है उसको less than 1 होना पड़ेगा तो root 3 is not possible at all it is 1 by root 3 okay let's move ahead to the next part perfectly inelastic हमने basic perfectly inelastic already देख लिया है वर निवे it is the case जहां पर both bodies stick together and loss in kinetic energy is maximum right तुसका देखते है two balls of masses 2m and m move in opposite directions with speed u opposite direction दोनों का speed u find maximum possible loss in kinetic energy on collision maximum possible ये दिखो हमेशा inelastic बोलेगा भी नी perfectly inelastic बोलेंगे भी नी बोलतेंगे maximum possible loss in energy मतलब you know this means that it is perfectly inelastic perfectly inelastic यही represent करता है तो निकाल लेते है final speed क्या होगा final speed of the combined mass system would be 2m u minus m u divided by 3m यह कहां से आया m1 u1 plus m2 u2 is equal to m1 plus m2 into v m1 u1 minus मैंने क्यूं किया minus किया क्यूंकि यहां पे minus क्यूंकि यहां पे opposite directions पे move कर रहे है so I have to take care of the negative thing दूसरा वाला momentum negative है तो क्या होगा है तो technically I get V is equal to U by 3 अब I want the maximum possible loss in kinetic energy मतलब delta k would be equal to kf minus ki kf क्या है half into final kinetic energy is the total mass is 3m ठीक है and it is moving with the speed of U by 3 3m into V square V square is U by 3 directly डाल देते है U square by 9 minus initial kinetic energy क्या है initial kinetic energy के time हमें अलग-अलग से इसका और उसका अलग से निकालना पड़ेगा okay after here coincidentally दोनों का speed U है but technically you have to separately find the kinetic energy for both of them तो होगा minus half into 2m into U square वो इस 2m मास के लिए minus half m into U square वो है इस मास M के लिए यहाँ पर कोई direction का बात नहीं आएगा कि कानेटिक energy is independent of direction तो क्या आ रहे हमारे यहां पर I get half mu square अगर common ले लू 3 छोड़ा तो I have 1 by 3 minus actually मेरे को ki minus kf करना चाहिए था क्योंकि ki will be greater than kf loss in kinetic energy होगा 1 by 3 और यहां पर आएगा तुमारा 3 3 आएगा half mu square निकाल लोगे तो minus 2 minus 1 will be minus 3 तो technically यह क्या आ रहे है half mu square into 3 minus 1 by 3 would be 8 by 3 काटो 4 so it is 4 by 3 mu square that is the maximum loss in kinetic energy ठीक है नेगेटिव आएगा सिर्फ momentum में यहां पर negative kf minus k यह इसलिए kinetic energy में direction के ऊपर negative नहीं आएगा अगे चलो let's move ahead अगले question पे किसी को कोई भी doubt हो do let me know अगले question पे चलते हैं यह तो देखा हुआ था okay monkey of mass 10 kg jumps on to a cart of mass 2 kg going with a speed of 30 meters per second find the speed of the monkey and cart just after the jump तो यह है अब देखो यह भी a collision है technically क्योंकि अचानक से इस body का mass बढ़ गया तो इसको literally ऐसे सोचो कि monkey was at rest cart आके उसको उठाके लेके गया तो here also conservation of momentum will remain will be there this is also हम लोग इसको collision की तरह ही सोच सकते हैं क्योंकि अचानक से बीच रस्ते इसका mass बढ़ गया it's like an inelastic collision जहां दूसरे body का initial speed was zero right तो initial speed is just initial momentum is just because of this monkey का होई momentum है नहीं तो it is 20 into 30 is equal to monkey का mass दिया होई क्या mass है 10 kg जैसे monkey इस पर गिरता है that is after collision after collision they stick together and go so it will be total mass is going to be 30 now 30 into अब होगा speed V तो technically यहीं पर साफ दिख रहा है V will be equal to 20 meters per second ठीक है तो यह वाले cases भी अक्सर collision ऐसे लगते नहीं दिखे अब आते हम लोग oblique collisions में oblique collisions में आते हैं oblique collisions के time similar चीज़ें हैं conservation of momentum ही लगाना है लेकिन oblique collision में तुम्हें हर component में momentum अलग से conserve करना है मतलब अगर ऐसे यह ball hit करके bounce करके जा रहा है और यह oblique collision है straight line नहीं जा रहा है it's going in a oblique angular way तब तुम्हें कोई भी axis ले लो perpendicular 2 axis ले लो हर axis पे तुम्हें अलग से momentum conserve कराना पड़ेगा तो जिस angle पे hit करेगा उस angle पे exactly वो bounce नहीं भी कर सकता है ठीक है? depending on कैसे तुमारे velocities change हुए कैस टाइब का momentum यह किस टाइब के coefficient of restitution है उस collision में उसके according यह bounce angle भी अलग हो जाएगा तो देखते हैं यह वाला case before collision जहां यहां पे दियावा है before collision it has the ball has the velocity V cos theta and V sin theta horizontal पे उसका V sin theta रहेगा अगर मैं यहां पे कर लूँ यह angle will be theta by alternate angle तो इस direction पे will be V cos theta और इस direction पे will be V sin theta sorry उल्टा कर दिया मैंने इस तरफ होगा cos theta क्योंकि वो theta वाला angle के साथ है इस तरफ होगा cos theta और इधर होगा sin theta अब collision जो होगा उस time पे हमें बस V cos theta वाला part पे ही collision को study करना है सिर्फ यह वाला क्योंकि collision ground के साथ हो रहा है तो सिर्फ यह वाला velocity ही उसके collision में कुछ contribute करेगा जो सीधा जा रहा था उसमें तो कोई change है यह नहीं उसके उपर तो technically कोई collision होता है मतलब एक force लगता है एक collision जब हो रहा है there is a force over there तो collision के time वह force के वज़े से यह technical internal force है लेकिन वह force की वज़े से momentum change होता है ठीक है internal force है यहाँ पे वह force technically bounce कर रहा है मतलब वह force normal reaction force होगा जो भी वहाँ पे लगेगा उसका force होगा तो वह force हमेशा vertical line पर ही act कर रहेगा तो इसलिए अगर उसको velocity change करना है तो वह सिर्फ यह vertical velocity को ही change कर पाएगा horizontal को वह छू भी नहीं पाएगा तो this sin theta part will remain unchanged the cos theta part will be affected ठीक है तो ही पता है देखो बाद में after collision it is v sin theta only right in that direction लेकिन the vertical component is now e v cos theta e है coefficient of restitution यह हमने पिछले जब हमने bouncing wall किया था वहीं पर देखा था कि speed literally e times हो जाता है हर bounce के बाद coefficient of restitution time हो जाता है इसलिए v cos theta से अब e v cos theta हो गया direction भी बदल गया obviously bounce किया लेकिन साथ में उसका magnitude भी change हो गया तो वहीं से तुम देख सकते हो कि अब angle क्या होगा जब यहां पर theta था तो this tan theta was coming from v sin theta by v cos theta ठीक है vertical by horizontal sorry by horizontal by vertical in this case क्योंकि theta यहां पर दिया हुआ है यहां पर अगर same करता हो मै horizontal by vertical according to that tan phi becomes tan theta by e the angle becomes tan of the angle becomes 1 by e times तो वह angle भी change हो जाता है based on किस type के collisions है और जो final magnitude अगर पुछा तो magnitude is root over v square sin square theta plus e square v square cos square theta यह तो दिख रहा है दो perpendicular vectors दो perpendicular components उनका resultant okay if asked what is the change in momentum of the ball there is no change in momentum along the horizontal only the momentum changes in the vertical direction vertical direction में यहां पर momentum का magnitude नहीं बोल रहा हम है momentum change हो रहा है क्यों क्योंकि पहले vertical momentum downwards था अब vertical momentum upwards है ठीक है उसकी वज़े से change हो रहा है sorry magnitude भी change होगा e का factor आएगा लेकिन horizontal में कोई change नहीं है total momentum change नहीं होगा क्योंकि total momentum accordingly earth के momentum के साथ भी related है तो जो भी इसका momentum कम गया वापस जाते time वह actually earth को transfer होगे लेकिन earth का mass इतना जादा है that we don't उसको भूल सकते हम okay the momentum change is mv cos theta 1 plus e that is the momentum change in this block याद रहो यहाँ पे मैं collision कर रहा हूं लेकिन collision में 2 body नहीं कर रहा हूं इसलिए मैं सिर्फ एक body के momentum changes मैं earth को considering नहीं कर रहा हूं और इसलिए coefficient of restitution इतना powerful है क्योंकि वह तुम्हें एक body के basis पे भी collision study कर अगर तुम्हें दूसरे body का जादा information नहीं भी पता है चल जाएगा तुम्हारा तो यहाँ पे it is v cos theta उपर है ev cos theta तो technically the change in momentum is mv cos theta minus minus of minus ev cos theta क्योंकि इसका direction opposite है accordingly one plus हो जाएगा alright students यह bouncing मगर किसी को doubt हो do let me know यह वाला question देखते है it says in a gravity free region a ball moving with a speed of 10 root 2 collides at an angle of 45 degree as shown if e is equal to 1 by 5 find the speed with which the ball goes back and the angle 5 to formula नहीं लगाते quick derive कर लेते 10 root 2 है मतला इधर 10 होगा इधर 10 होगा 45 degree angle पर 1 by root 2 का factor आएगा 10 10 निकलेगा अब 10 वाला change हो जाएगा by a factor of e so technically when it bounces off is v component will be 10 into e that is 10 into 5 that is equal to 2 और ये वाला unchanged रहेगा at 10 ये वाला unchanged रहेगा at 10 horizontal वाला change नहीं होता तो if I now want the angle अगर मेरेको angle चाहिए ये angle है 5 राइथ then tan 5 is equal to 10 divided by 2 vx by vy यहाँ पर that is 5 is equal to tan inverse of 5 वह angle पर ये जाएगा जो कि 45 degree नहीं होगा mind you 45 वह और जादा चप्टा होके जाएगा क्योंकि उसका speed कम गया है it will come at this angle लेकिन bounce करेगा और चप्टे आंगल पर और राइट और क्या पूछ है speed with which the ball speed तो यहार आसान सा है v is equal to root over of vx square plus dy square so 10 square plus 2 square v is equal to root 104 इस रोट वोट नहीं निकलेगा अभी root के हालत में इसको छोडते है okay let's move ahead students I hope clear है यह वाला यह हमने जासे निकाला चलो यहां पर दिया हुआ है if a ball is projected with a speed of v at an angle theta with the horizontal and the coefficient of restitution between the ground and the ball is e then determine theta 1, theta 2, theta 3 so on in terms of theta तो यह तो मैं directly निकाल सकता हूँ इसी से देखो अगर launch हुआ है launch हुआ है तो technically इधर है v sin theta इधर है v cos theta right bounce करने के time भी similar चीज होगा bounce करने के time just bouncing से पहले moment पे वो v sin theta gain करेगा और इस direction पे रहेगा v cos theta अब v cos theta तो change होगा नहीं that is the horizontal वाला वो change होगा नहीं लेकिन bouncing के बाद यह v sin theta हो जाएगा e v sin theta bouncing के बाद इसका will be e v sin theta तो उसके आग वाटिंग हम लोग निकाल सकते हैं tan theta tan theta will be e v sin theta by v cos theta v v काटो so tan sorry यह theta 1 करते हैं tan theta 1 is equal to e tan theta that's it आगे वाले भी अगर करते जाएँ तो यह आएगा तुमारा theta 2 तुम देखो के tan theta 2 similar logic पे अगर तुम यहाँ theta 1 से motion स्टार्ट करते हैं तो similar logic पे आता e tan theta 1 tan theta 1 e tan theta है तो tan theta 2 is equal to e square tan theta 1 यह चीज़े repeat होते रहेंगे मतलब tan theta n will be equal to e to the power n times of tan theta that's it mind ध्यान में रखना पिछली बार जामने किया था तब हमारा 1 by tan theta by e आया था क्योंकि वहाँ पे आमने अंगल वर्टिकल वाला अंगल लिया था यहाँ पे horizontal लिया इसलिए e tan theta है इसलिए formula को रटा मत रखो method को समझ लो जैसा लगेगा जिस moment पे लगेगा तुम क्विक्ली डिराइब कर पाऊगे पाऊचिण लिए पाऊचिण लिए यह ओला question लेखते है इसस्टो पारिकल्स equal mass M moving with speed V in perpendicular directions collide perfectly inelastically find the speed of the system just after collision अब थोड़ा सही है पहे common sense भी लगाना तब question थुमारा शौटर हो जाएगा कि यह दोनों equal masses equal speed बेगे को लाइड करेंगे तो obviously at an angle of 45 degree जाएगे यह थोड़ा इसी से आ रहे है logic से आ रहे है ठीक है तो अगर वह कर दोगे तो method काफी आसान हो जाएगा तो देखते हैं पूरा setup यहाँ पर momentum को conserve रहना याद रखना तो तुम्हारा जो भी V है वह इस direction पे जाएगा ठीक है चलो मैं अभी के लिए assume करता हूँ कि यह angle theta है चलो यह angle theta ही कर लिए तो according अच्छा V नहीं कह सकते ना V dash कहते है momentum अब इस जो यह जो mass उपर जाएगा इसका mass हो जाएगा 2m क्योंकि दोनों चिपक गया है तो जो conservation of momentum है वो पहले इस line में लगाएंगे फिर लगाएंगे इस line में ठीक है तो अगर horizontal line पे लगाते है horizontal line पे initial momentum बस इसकी वजह से था which was M V and that is equal to 2 M V dash into cos theta वो वाला momentum right M को काटो so we have V V is equal to V is equal to 2 V dash cos theta vertical line पे same चीज आएगा vertical line पे initial momentum is just M V that is equal to 2 M V dash sin theta again M काट दो right students अगर किसी को कोई doubt हो पूछ लेना तो यहां पे 2 divided by 1 करते है जैसे ही करेंगे मेरा आएगा एको सब कट जाएगा बचेगा सिर्फ tan theta is equal to 1 मतलब theta equal to 45 degree तो जो common sense लगा थे हमने सच निकला यह अंगल 45 degree पे जाएगा अगर यह 45 degree है तो हम इवेन V का भी निकाल सकते है speed of the system भी निकाल सकते है V dash sorry V dash is equal to V by 2 sin theta 2 sin 45 sin 45 is root 2 so technically V dash is V by root 2 that is the answer ठीक है तो जब भी two body collision मिलेगा अगर ground वाला case वा जहांपे coefficient of restitution है अगर two body system ऐसे दिया हुआ है तो दो axis पे अलग-अलग momentum conserve करना जादा तर cases में तुम्हें यह perfectly inelastic के case में दिया जाएगा क्योंकि elastic में उनको काफी साले variables देने पडेंगे और काफी लंबा खीषता है वो question तो mostly inelastic 2 पर ही रहेगा और elastic रहें similar जा सकते है यह वाला करते है two identical masses m moving with speed same speed collide perfectly inelastically move together with a speed half of the initial determine angle between the velocity vectors of masses before the collision let's say initial angle between the velocity vectors is theta मतलब इसके बाद यह दोनों जा रहे है as a mass 2m at a speed given by v by 2 so speed दिया हुआ तो सबसे पहला चीज जो हम कर सकते है हम लोगो क्या चाहिए अ determine angle between तो यह angle theta चाहिए तो उसके मताबिक यह जो momentum है the momentum को अगर मैं as a vector form सोचूं तो this vector plus this vector is equal to this vector मैं component में भी break नहीं करता हूँ component break कर सकता हूँ component में break करोंगा तो मेरा theta by 2 अगरा आ जाएगा theta by 2 का point आ जाएगा तो मैं वो करना नहीं चाहता तो instead यह P1 vector है यह P2 vector है right momentum और इस साइट पे P3 vector ठीक है? combined momentum तो अगर direct momentum का इस vector form पी करें तो P3 vector is P1 vector plus P2 vector तो magnitude of P3 vector is equal to root over of P1 square plus P2 square plus sorry P2 square plus 2P1 P2 cos theta अच्छी बात है कि हमें यहाँ पे theta दिया हुआ है दोनों vectors में इसलिए यह method यहाँ पे convenient है हमारे लिए तो वह जैसे ही बढ़ाते हैं हमारा आता है यहाँ पे P3 vector क्या है? mass है 2m speed है v by 2 magnitude लेके यह काम कर सकते है हर एक P1 P2 दोनों यह M into V सिर्फ magnitudes M B whole square plus M B whole square plus 2 M B whole square M B into M B into cos theta अटाओ इधर पे आएके M B whole square square कर दिये both side तो we have 2 M B whole square plus 2 M B whole square मारी साब कितना लिखना बढ़डा है M B whole square M B whole square काटो we have 1 is equal to 2 plus 2 cos theta मतलब cos theta is equal to minus half cos theta minus half मतलब कहां पे होता है? 120 degree पे theta is equal to 120 degree that is the answer yes correct is awesome हाँ यहाँ पे वेक्टर से आसाए यहाँ पे वेक्टर से आसाए देखो वही है कि तुम्हें चूस करना है कौन सा मेथड कहां पे आसान होगा यहाँ पे क्योंकि theta दियो अगर मैं component में तोड़ता तो यहाँ पे मेर को जादा महनत लगती क्योंकि theta by 2 cos theta by 2 sin theta by 2 आ जाता है वो theta by 2 में लोग जाना नहीं चाते है but over here breaking it into the components was the easier way यहाँ पे भी कर सकते हो technically क्योंकि यह angle 90 degree है यहाँ पे भी जा सकते हो but I am showing you both methods okay here we have another question we have mass of 1 kg collides obliquely with mass of 4 kg initially at rest find V1 by V2 given that the velocity of 1 kg and 4 kg makes an angle of 30 degree and 60 degree with the direction of initial velocity of 1 kg अच्छे यह है setup before collision after collision अब मेरे को component के थूँ जाना पड़ेगा बाकी करना थोड़ा मुश्किल है ठीक है बाकी जाना थोड़ा मुश्किल है actually यहाँ पे निकाल भी सकते हो दोने के बीच में angle 90 degree है चाहो तो निकाल भी सकते हो लेकिन इसको component के through ही करते है वो जादा यहाँ पे easy है इसलिए कर सकते है लेकिन method वही follow करते है तो इसको V1 vector इसका momentum क्या होगा P इसको चलो P1 P2 कहते है momentums और इसको P1 dash और P2 dash momentums ठेक है तो P1 dash would be equal to 1 into V1 cos 30 i cap plus V1 sin 30 j cap और P2 यह vector form में है P2 dash vector is equal to mass है 4 kg 4 into V2 cos इसको V1 को भी बाहर ही रख सकते है anyway V2 cos 60 i cap minus V2 sin 60 j cap minus का ख्याल रखना क्योंकि इसका component नीचे की तरफ आएगा okay तो P1 vector और P2 vector निकल गए P1 और initial momentum के point of view से क्या था P1 vector was equal to just V और क्युछ दिया हुआ है कुछ दिया हुआ है नहीं V1 sorry V i cap बस यही था ठेक है right और कुछ data दिया हुआ है कि हम लोग को तो हमारे पास publicly with a mass 4 kg V1 by V2 चाहिए okay देखते हैं momentum conserve करते हैं पहले i cap वाला conserve करते हैं according to the i cap conservation V is equal to i cap मतलब horizontal वाला V is equal to V1 cost 30 plus V2 को cost 60 V1 cost 30 plus V2 cost 60 actually i cap वाला conserve करके मेरेको फाइदा है नहीं क्योंकि मेरेको V1 by V2 चाहिए ना मैं directly मैं directly j cap वाला कर सकता हूँ क्योंकि इधर j cap का component 0 है तो मैं directly इन दोनों को ही equate कर सकता हूँ technically according to that this is i cap वाले components j cap वाले components देखो initially it is 0 j cap में तो 0 is equal to V1 sin 30 minus V2 sin 60 V2 sin 60 तो मेरेको क्या चाहिए मेरेको चाहिए V1 by V2 तो V1 by V2 is equal to sin 60 by sin 30 जो की होगा root 3 by 2 divided by half root 2 कातो V1 by V2 is equal to root 3 that is the answer ये वाले जरूरत भी नहीं था it would be V1 by V2 is equal to root 3 okay चलो let's move ahead students कोई भी doubt हो मेरेसे पूछ लेना मेरेको chat में answers दिख रही रहे in questions के difficult लग रहा है difficult लग रहा है क्या 4 नहीं आएगा कहां पे 4 नहीं आएगा oh right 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 good point good point 4 मैं मिसी कर गया था इसका तो सामने एक factor of 4 था right ये 4 V2 होगा वर ये 4 V2 हुआ तो उदर आएगा एक factor of 4 आएगा so it would be 4 here so answer would be 4 root 3 correct correct good point is us good point 4 root 3 आएगा ये यहां पे ये momentum के point of view से मास 4 kg था उसको मैं ignore कर गया था correct thank you is us चलो अगला है okay ये बस एक factual चीज है end में जान लो इस पे बहुत जादा questions नहीं आते लेकिन it can help you out directly question को like literally orally solve कर देने में okay chemistry वाले सर का तबियत थोड़ा खराब है maybe evening में he might be taking a class as far as मेरे को बता है evening में शायद उनका तबियत ठीक हुआ वो दोनो ऐसे जाएंगे की देर की देर work power energy 2023 के updated okay and then later on अगले दिन पे we'll be having collisions की पीवाइक्यू after rotational mechanic क्योंकि mechanics खतम कर देता है okay mechanics तब खतम करके then we will move over there move over there till till maybe current electricity magnetism तग 12 का करेंगे फिर we'll come back to 11 so do subscribe to the channel Vanshraj और उस poll में do put in your inputs क्योंकि उसके according हमारे classes चलेंगे आगे YouTube पे okay okay चलो students thank you all so much for tuning in I'll catch you all again कल class थोड़ा लेट होगा 3 बजे नहीं साड़े तीन बजे स्टार्ट होगा so do be there on time कल PYQs करेंगे on work power energy आज के लिए इतना ही students अगर session पसंदा है do like the session जिन होने अभी तक like नहीं किया है and do subscribe to our channel thank you all so much for watching catch you all again in the next one कट अटू़र कर उल झाल करें घोग़र दोग़र आफ़र दोग़र